अलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टु लेट्स नो डियार, होग ओलो पियो रोई फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगो के लिए एक बहुती खास एन इंपोरेंट टोपिक लेक्टे आया हूँ जिसमेंसे हर बार बहुत सारा कोश्चेन एक्जाम में पुछा जाता है जिया दोस्तो मैं आज बात कर रहा हूँ एपिटेल्स एन ट्रेडिशनल ड्रेस ओफ इंगियन स्टेट्स वीडियो बहुती इंपोरेंट है इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा इन वीडियो पसंद आयेगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा एन वीडियो शुड़ो करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप रुवत से अगर आप मेरे चैनल पर ने हो तो चलाएंट तो सब्स्क्राइब करके बेल एकन दबा देजिएगा ताकि मैं जब भी निया बीडियो दा दोंगा तो सबसे बेले नोटिफिकेशन आपको मिले तो चले शुड़ो करते हैं आज का वेडियो तो फ्रेंडस फास्ट वणीज आश्म आश्म का केपिटल है दिश्पूर देन आश्म का ट्रडेशनल ड्रेस में लुव्मेन पेहनती है मेकला जादोर अर रिया मेकला जिसका दूसरा नाम है मुगा और ये मुगा शिलक से बनते है जिसके बाद ये सब सबसे ज़्यादा बोरो जन्जति के लोग ज़्यादा पहनते है Then man, man का traditional dress है धोती, कुर्टा एंड गामचा Then second one is अंदरप्रदेश, अंदरप्रदेश का capital है हाईदराबाद Then अंदरप्रदेश का traditional dress है, man के लिए है धोती और लुंगी एंड कुर्टा And महिलाओ के लिए लंगा बोनी शारी एंड कलमकारी शारी ठीक है, ये दोनों को नाम याद रखना जो एक्जम के लिए important है Then third one is अरणचल प्रदेश, अरणचल प्रदेश का capital है इटनगर And अरणचल प्रदेश के traditional dress में महिलाओ के लिए स्कार्ट के साथ full slave coat पहनती है जिसको मुशाइक्स and गुर्डाम्स के नाम पे जाना जाता है And man के लिए है लुंगी एंड शार्ट, ठीक है Then fourth one is बिहार, बिहार का capital है पाटना पे And बिहार का traditional dress में महिला पहनती है तुशार सिल्कशारी And man के लिए है धोती एंड कोड़ता Then next fifth one is चतिजगर, चतिजगर का capital है नयारायपूर And चतिजगर का traditional dress में महिला पहनती है लुगडा एंड पोल्खा And man के लिए है हलबास, घटलूस, आभूज, मारियास, मूरियास, धोती and टारबान ठीक है यह सब याद रखना है Then sixth one is गोवा, गोवा का capital है पानाजी Then गोवा का traditional dress में महिला जो है वो पहनती है नववारी शारी And man पहनता है शार्ट, हाफ़ पैंट and बेंबो हैट Then seventh one is गोजराट, गोजराट का capital तो है गांदीनगर पे And गोजराट का traditional dress में महिलाओ के लिए है चनिया चूली यह three piece का dress होता है जिसमें घागरा, चोली and head will Then man के लिए है चोड़नो, चोड़नो का मतलब होता है एक प्रकर का धोती And then है केडियो, केडियो का मतलब होता है कोड़ता, ठीके वहापर कोड़ता को केडियो बोला जाता है Then है हरियाना, हरियाना का capital है चंडिगर इसके बाद हरियाना का traditional dress में महिला पहनती है घागरो चोली यह भी एक three piece का dress है जिसमें आता है दम्मन, दम्मन मतलब होता है long skirt Then है कुर्ती and है चुंदर, चुंदर का मतलब होता है दुपट्टा, ठीके Then man के लिए है धोती कुर्ता, इसके साथ एक headgear भी पहनते है जिसको पागरी बोला जाता है and footwear भी पहनते है जिसको जूतिस बोला जाता है Then next है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश का capital है शिमला, ठीके हिमाचल प्रदेश का traditional dress में महिला जो है वो पहनती है कुर्तास, रहीद, घागरा लहेंगा चोली, scrubs and shawls ठीके, तो इसमें से कुर्ता जो है उपर बला dress में चला गया, घागरा लहेंगा चोली है, नीचे बला dress यहाँ पर जो रहीद है, यह एक प्रकर का दुपट्टा होता है और एक्जम की परपस से यह नाम बहुत ही important है, ठीके, and male के लिए ट्रेडिशनल ड्रेस में आता है धोती, कुर्ता, चोडिदर, पाइजामा, एंड इसी के साथ वो लोग पगली भी पहनते है, ठीके, डेन है जार्खन, जार्खन का केपिटल का नाम है रांची, and जार्खन का ट्रेडिशनल ड्रेस में ट्राइबल विमेन पहनती है पार्थ अपरवला जो बॉरडर है वुग पहनती है ठीके, जॉन ट्रेडिशनल ड्रेफूर में पहनती है भागवा एक सिंगल पीस क्लोथ है जो यह नाम आप लोग की एक्जाम की परपस से बहुत ही इंपोर्टेंट है देन नॉन ट्रेबल मेन जो पहनता है इसमें से कुर्टा पाई जमा धोती एंड शाठ है ठीक है देन नेक्स्ट है कर्णटका जिसका केपिटल है बेंगलोरुपे खेक कर्णटका का जो ट्रेडिशनल ड्रेस है इसमें महिला पहनती है दवानी इलाकल शारी सिल्क शारी चांग एड मेश्योड है फिक य६ आप लोग आप लोग देखे होंगे कि साउथ इंडियन लोग आपने कंधे पे दुपट्टा जैसा एक छोटा कपड़ा रखता है जिसको अंग बस्तर बोला जाता है ठीक है तो नेक्स्ट है केरला केरला का केपिटल है तीरुबननतपुरम एंड केरला का ट्रेडिशनल ड्रेस में में जो पहनता है इसमें आता है मुंडू या फिर लूंगी ठीक है इसका इसका दुसरा भी नाम है जिसको कली या फिर कली के नाम से जाना जाता है और एक्जाम में आपको इसी नाम से कुशन दिया रहे जाएगा ठीक है जो फीमेल है वो लोग जो पहनती है इसमें आता है मुंडुम नरियत्तम एंड बैनरोशी शारी एंड कंचिपुरम सिल्क शारी एंड मुंडुम नरियत्तम में मुंडुम जो है वो नीचे वाला ड्रेस में होता है और नरियत्तुम जो है ओ इसको उपर वाला ड्रेस को ये नरियत्तुम बुला जाता है ठीक है देन नेक्ष्ट जो स्टेट है इसका नाम है मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश का केपिटल है भोपल ठीक है एन मध्यप्रदेश का ट्रेडिशनल ड्रेस में महिला जो है वो पहन जिसका नाम है लुग्रा यह नाम याद रखना एक्जाम के परपस से इंपोर्टेंट है ठीक है and most important है बंदेज्शारी यह नाम भी बहुत ही important exam में बहुत बर यह आ चुका है जो मैन है वो जो पहनता है इसमें आता है धोती, कुर्ता, बंदी, एंड, मिर्जाई, एंड, साफा ये दोनों नाम भी एक्जाम के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है तो ध्यान से देखना और याद रखना ये नाम then 14 नंबर जो स्टेट है इसमें आता है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का केपितल है मूंबाई जो ड्रेस पहनता है इसमें आता है धोती, जिसका नाम है धोतर, धोती को धोतर बोला जाता है इसके बाद आता है Feta and Pagdi ठीक है, देन आता है Manipur, Manipur का Capital है Infal, एंड Manipur का Traditional Dress में महिला जो है वो पहनती है Shawl और Dupatta, जिसका नाम है Inapi, ये नाम बहुत ही अच्छे से याद रखना Inapi, एंड एक प्रकर का Scarpt पहनता है, जिसको Panik की नाम से जाना जाता है तो ये Inapi and Panik दोनों नाम अच्छे से याद रखना इसके बाद जो Man है वो लोग पहनते है धोती, Jacket ठीके, एंड वाइट पगणी भी पहनते है देन है Meghalaya Meghalaya का Capital है Shilong ठीके, तो Meghalaya पर बिसिकली ये तीन टैप का Tribes दिखाई देता है Jayantia, Khashi and Garo ठीके, तो Khashi महिलाओ जो पहनती है इसमें आता है Jansem या फिर धारा Garo महिला जो पहनती है इसमें आता है Blouse and Ganna and Jayantia महिलाओ के लिए है Velvet Blouse ठीके, तो अगर हम अभी Man का बात करें, तो Khashi मेल जो पहनता है, इस ड्रेस को बोला जाता है Jimpong and Garo male के लिए है Loan Cloth ठीके, ये नाम अच्छे से याद रखना है and इसके इलाबा भी जो Non-Tribles पिपल है, वो लोग जो पहनती है इसमें आता है धोती, जैकेट, टर्बन ठीके, then next है Mijuram Mijuram का केपिटल है Ajol and Mijuram के ट्रेडिशनल ड्रेस में, महिला जो पहनती है इसको बोला जाता है Puan या फिर Puanchi, then इसके बाद और भी बहुत सारे ड्रेस महिला पहनती है Mijuram में, जिसमें आता है Paul Coat and Quarche and Man जो पहनता है इसमें आता है Red and White Colored Coat and इसके साथ बोलोग पगड़ी भी पहनता है then next state है Nagaland Nagaland का केपिटल है Kohima and Nagaland का ट्रेडिशनल ड्रेस में महिला जो पहनती है इसमें आता है Angami, Mechali and Man के लिए है Ratafe then next state है Urisha Urisha का केपिटल है Bhovaneswar and Urisha का ट्रेडिशनल ड्रेस में महिला जो पहनती है इसमें आता है Kattaki Shari and Shambalpuri Shari and Man के लिए है धोती, कूर्टा and Gamcha तो इससे पहली भी हमने बहुत सरे state में धोती, कूर्टा and Gamcha Man के लिए देखा है then next है Punjab Punjab का केपिटल है Chandigar and Punjab का ट्रेडिशनल ड्रेस में महिला जो पहनती है इसको बोला जाता है Punjabी घागरा, कूर्टा and Patiala Salwar and मेल के लिए है कूर्टा and ठेमाट and बोलोग इसके साथ एक पागडी भी पहनता है then next state का नाम है राजस्थान and राजस्थान का केपिटल है जाइपूर and राजस्थान का ट्रेडिशनल ड्रेस में महिला पहनती है घागरास, कांचली और कूर्टस ठीक है मतलब घागरा जो है वो नीचे वाला ड्रेस है and कांचली या फिर कूर्टी वो उपर वाला ड्रेस के लिए होता है then male के लिए है धोती, चुरिदर पाजामा कुर्ता, अंगरक्खा, पटका and हॉइट पगार इसके बाद वो लोग एक कलरफुल पगरी भी पहनते है then next state का नाम है सिकिम सिकिम का केपिटल है गैंटो and सिकिम का ट्रेडिशनल ड्रेस में महिला पहनती है अहंजू, डुम्भुक इसके बाद नयाम रेक then man पहनता है बक्कु इसके बाद इसको खु की नाम पी भी जाना जाता है then next state का नाम है तमिल लडो तमिल लडो का जो केपिटल है वो है चन्नाई then traditional dress का अगर बात करें तो traditional dress में महिलाओ के लिए है पवादा एंड कांजी बरम शारी and man के लिए है लूंगी इसके बाद शाट एंड अंगवस्र ठीक है तो यह सब तमिल लडो के traditional dress है then next state का नाम है तेलंगाना तेलंगाना का राजदानी है हाइदरबाद पे and तेलंगाना के traditional dress पे महिलाओ के लिए है शारी लंगा बुनीज इसके बाद सलवार कमीज and गडवाल शारी ठीक है यह सब महिला पेहनती है and man के लिए है धोती जिसका नाम है पंचा मतलब धोती को पंचा बुलाए जाता है तेलंगाना पे and कुर्ता भी पेहनता है man तो यह रहा तेलंगाना का traditional dress then next है ट्रिपुरा and ट्रिपुरा का capital का नाम है आगरतला तो ट्रिपुरा में बिसके लिए दो टाइप का लोग रहता है एक है tribal community का लोग और दूसरा है non-tribal तो tribal community का महिला जो dress पेहनती है इसमें आता है रियांग, रिशा and रिकुटू and non-tribal woman basically शारी पेहनती है ठीके then tribal man जो dress पेहनता है इसमें आता है रिकुटू कमचलवी, बुरुक and कुबाई and non-tribal man के लिए ज़ादातर धोती कुर्टा इसके बाद टीशार्ट शार्ट भी आता है then अगर हम उत्रप्रदेश का बात करें तो उत्रप्रदेश का capital है लकनो and उत्रप्रदेश का traditional dress में महिला पेहनती है घागर, चोली, सलवर, कमीज and शारी and man के लिए है लुंगी, कुर्ता, पग्रीज and शेर्वानीज ठीके तो ये रहा उत्रप्रदेश का traditional dress तो ये रहा है उत्रप्रखन का traditional dress then सबसे लास्ट जो state है इसका नाम है वेस्ट बेंगल वेस्ट बेंगल का capital का नाम है कोलकाता and वेस्ट बेंगल का traditional dress में महिला के लिए है शारी and man पेहनता है धोती, पंजाबी and कोर्ता so friends ये रहा है इंद्या का सभी state का capital and traditional dress का नाम I hope वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो मैं मिलता हूँ आप लोगों को next वीडियो पर तब तक stay happy, keep smiling